हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? अ, अभी मेरे गार्डन पे bleeding heart के फूल भर के खिल रहे हैं। आप भी अगर ऐसे चाहते हैं तो bleeding heart के वीडियोस जो मैंने फरवरी, मार्च, अप्रैल में दिखाए हैं उनको फॉलो कीजिए, और नहीं भी किए हैं कोई बात नहीं, मैं बता देती हूँ। दोस्तों, bleeding heart बहुत आसानी से कटिंग से बनते हैं। आप अगर नर्सरी से खरीद के लाए हैं तो अच्छी बात, और अगर नहीं भी खरीदे हैं तो कोई बात नहीं, कहीं से भी कटिंग्स लाइए और कोई भी मिट्टी पे लगा डालिए। पहले पहले तो ध्यान देना पड़ता है, पर आप जब एक्सपीरियंस्ड हो जाएंगे तो पता चलेगा कि एक भी कटिंग बेकार नहीं जाता, सब जिंदा बच जाते हैं और फूल भी खिलते हैं। तो कैसे होता है, देखिए एक छोटी सी क्लिपिंग। देखिए, मैंने इन कटिंग्स को दिसंबर के महीने में, अ, मैं रखे थे पानी पे और फिर जड़ें निकल आए। दो महीने बाद फिर फरवरी में लगा डाले और आज कितने सुंदर फूल खिले हैं। आप अगर ये मेरे वीडियो नहीं देखे हैं तो इस वीडियो को आप देख लीजिए। यही मैंने दिखाए हैं कैसे कटिंग से छोटे-छोटे पौधे बन गए हैं और छोटे-छोटे पॉट्स में मैंने लगाए हैं और यही पॉट्स अभी मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। स्क्रीन पे जो आई बटन होगी उन्हें क्लिक कीजिए तो आपको ये क्लिपिंग दिखाई देगी। तो दोस्तों, आप पाँच छः इंच लंबी कटिंग्स बनाइए और डायरेक्ट मिट्टी पे भी लगा सकते हैं। थोड़ी कंपोस्ट लीजिए और मिट्टी पे लगा डालिए। जब पौधा सेटल हो जाए तब थोड़ी खाद दे दीजिए। बस तीन महीने में फूल अवश्य खिल जाएंगे। आज bleeding heart के साथ आ, हम दिखाते हैं वाटर स्पिनच, और बीच-बीच में पंद्रह दिन के अंतराल में आप थोड़ी नीम ऑयल छिड़किए ताकि कोई इन्फेक्शन या फिर पेस्ट अटैक ना हो। तो दोस्तों, आज bleeding heart के साथ हम एक, अ, अ, पौधा दिखाते हैं जो है वाटर स्पिनच। इनको, अ, हिंदी में नारी साग और बंगाल में इसे कहते हैं कोलमी शाक। मैंने पहले, अ, पिछले साल, अ, कटिंग्स लगाए थे, तो अभी बारिश में इतने भर के, अ, होंगे मुझे यकीन नहीं हुआ। मैं हैरान हूँ कि बस टहनिया से कैसे इतने सारे पौधे बन गए। तो दोस्तों, हम इसे कोलमी शाक कहते हैं। वाटर स्पिनच के कई गुण हैं, मिनरल्स बहुत ज़्यादा है और विटामिन ए इस पे पाया जाता है जो कि आँखों के लिए फ़ायदेमंद है। आज इसकी सब्ज़ी बनाएंगे वो तो अलग बात है, पर असली बात तो ये है कि हम अगर चाहे तो कुछ-कुछ पौधा बिना कुछ झंझट किए अपने बागीचे पे उगा सकते हैं। मैंने मिर्ची, टमाटर, कैप्सिकम, करेला, पुदीना सबके वीडियोस शेयर किए हैं, आप देख सकते हैं। हमने बाज़ार से ये साग खरीद के लाए थे तो मैंने इनके स्टेम्स को लगा डाले। पता ही नहीं चला कब इतना ग्रोथ हुआ और कब इतना फैल गया। गुड़हल के गमले पे इसे लगा के रखे थे, आ, मुझे तो मालूम भी नहीं था। तो दोस्तों ऐसे ही होता है गार्डनिंग कि आप कुछ भी करो, बस गार्डनिंग की मज़ा ले लो, है ना। खुशी खुशी कुछ भी पौधा लगाओ। मैं तो इतने साल गार्डनिंग करके इतना जान चुका हूँ कि पौधों के लिए कुछ नहीं करना पड़ता, बस वो अपने आप ही उग जाते हैं।
तो दोस्तों ऐसे वाटर स्पिनच के स्टेम्स लगा डालिए और घर पे ही सब्जी उगा सकते हैं। बारिश के सीज़न ये बहुत ज़्यादा फैलते हैं, खाद वगैरह कुछ नहीं चाहिए इनको। इन सब पौधों के लिए कुछ नहीं करना पड़ता। तो दोस्तों मिलते हैं अगले एपिसोड, तब तक के लिए बाकी वीडियोस भी देख लीजिए और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। देखिए ब्लीडिंग हार्ट फूल कितने सुंदर खिले हैं। Bye bye.